Hello my dear students, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं grade10 ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ का सम आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। तो इस सम में है if sine theta plus cos theta is equal to m and sec theta plus cosec theta is equal to n, prove that n into m square minus 1 is equal to 2m। तो ये प्रूव करना है हमें। तो हम पहले लेंगे R H S, R sorry L H S. L H S हमारा है n m square minus one और उसमें से हम आर एच एस का आंसर निकालेंगे। तो n into m square minus one, तो n की वैल्यू क्या है हमारे पास यहाँ पे, sec theta plus cosec theta. तो n की जगह पे यहाँ पे लिखा sec theta plus cosec theta. Next क्या है हमारा m square minus one, m की वैल्यू क्या है sin theta plus cos theta. तो sin theta plus cos theta, तो उसका स्क्वायर करना है इसलिए यहाँ पे स्क्वायर किया और minus one, so minus one. इस तरीके से m और n की वैल्यू जो है हमने इस इक्वेशन में पुटअप करी। अब नेक्स्ट इक्वेशन में सॉल्व करना है, तो इसमें देखो sec theta क्या होता है, वन अपॉन कॉस थीटा, उसकी जगह पे क्या लिखा हमने वन अपॉन कॉस थीटा। ये आपको आइडिया हमेशा याद रखना है, कॉस और सेक ये दोनों पेयर है और आ, इस तरीके से ये दोनों साइन और कॉसेक ऐसा पेयर है, कॉस और सेक का पेयर है, कॉसेक और साइन का पेयर है। अगर sin theta पूछा है, cosec theta का मतलब है वन अपॉन sin theta और सेक का मतलब है वन अपॉन कॉस थीटा। तो यहाँ पे एस और यहाँ पे सी, यहाँ पे सी और यहाँ पे एस, इस तरीके से आपको याद रखना है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं sine theta plus cos theta bracket में है होल स्क्वायर, तो उसका क्या होगा, A plus B whole square वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो ए वैल्यू है ये और कॉस बी वैल्यू है हमारी, तो ए स्क्वायर मतलब sine square theta plus B square मतलब cos square theta plus two A B, तो प्लस टू ए और B sine theta plus cos theta और ये माइनस वन यहाँ पे एज इट इज़, ठीक है। अब, अब यहाँ पे क्या किया है इन लोगों ने, मैं आपको समझाती हूँ। ये sine square theta plus cos square theta identity है, उसका वैल्यू क्या है one. Sine square theta plus cos square theta की वैल्यू होती है वन, तो ये प्लस वन है और यहाँ पे इक्वेशन में माइनस वन है तो उसको कैंसिल कर दिया। तो हमारे पास क्या बचा, two sine theta into cos theta. और यहाँ पे देखो, यहाँ पे एलसीएम लिया है cos theta sin theta का, तो यहाँ पे कॉस थीटा है sin theta नहीं है, तो sin theta मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में, सेकेंड टर्म में यहाँ पे sin theta है और cos theta नहीं है, तो cos theta न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास हो गया sine theta plus cos theta upon cos theta into sine theta. तो यहाँ पे भी और यहाँ पे भी cos theta sin theta है, तो वो हमने कैंसिल कर दिया। हमारे पास क्या बचा, two into sine theta plus cos theta. अब ऑलरेडी हमको क्वेश्चन में दिया है sine theta plus cos theta is m, तो sine theta plus cos theta की जगह m डाला तो क्या आंसर आया हमारा, two m. Hence n into m square minus one is equal to two m. इस तरीके से हमने ट्रिग्नोमेट्रीज की जो आइडेंटिटी होती है, ये sine square theta plus cos square theta is equal to one, और उसको यूज़ करके ये सॉल्व किया है, इसलिए इसका टॉपिक का नाम है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। ये बहुत इजी प्रूफ दैट है, बहुत बार पूछा जाता है, आप अच्छे से समझिए। अगर आपको मेरा वीडियो समझ में आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and thanks for watching.